हेलो फ्रेंड, मैं हूँ सोनस Sonals Recipe में आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड, आज हम घर पे ही बनाएँगे बटर स्कॉच आईस्क्रीम। जी हाँ फ्रेंड, नेचुरल तरीके की, जैसे आप बाज़ार में महँगे से महँगे आइसक्रीम खाते हो, वही आइसक्रीम आज हम घर पे बनाएँगे और वो भी बिल्कुल कम पैसों में बहुत ज़्यादा आइसक्रीम बनकर रेडी हो जाती है और इसको बनाने का तरीका भी बिल्कुल आसान है। तो friend, natural ice cream class हमने स्टार्ट की हुई है और वो भी बिल्कुल फ्री में है। अगर आप हमारी क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं तो तुरंत हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कितनी क्रीमी और सॉफ्ट हमारी बटर स्कॉच आइसक्रीम बनकर रेडी हो गई है। तो फ्रेंड, चलिए हम इसके लिए क्या-क्या इंग्रेडिएंट लिए हैं वो देखते हैं पहले। तो यहाँ पर मैंने Vanilla Base की हाफ रेसिपी ली है। ये है बटर स्कॉच नजेट्स, ये कहीं पर भी मार्केट में आपको जहाँ केक का मटेरियल मिलता है वहाँ पर मिल जाएंगे। ये है बटर स्कॉच एसेंस, किसी भी ब्रांड का आप ले सकते हैं। और कलर मिस्ट कंपनी का यहाँ पर मैंने येलो कलर लिया है, लाइम येलो कलर लेना है, मैंगो येलो कलर नहीं लेना है। तो यहाँ पर Vanilla Base में हम डालेंगे one T S P butterscotch essence. Essence डालना बहुत ज़रूरी है, तभी तो इसको अच्छे से फ्लेवर आएगा। अभी इसको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब इसमें जाएगी कुछ बूंदें हमें डालनी है लाइम येलो कलर की। तो इसको हमें एक हल्का येलो कलर देना है। येलो कलर की मार्केट में vanilla sorry butterscotch ice cream रहती है, तो ज़्यादा डार्क येलो कलर नहीं करना है, फेंट येलो ही रखना है, लाइम येलो। ये देखिए परफेक्ट कलर हमारे आइसक्रीम को आ गया है। ऐसा ही कलर आना चाहिए, ज़्यादा येलोइश कलर नहीं करना है, क्योंकि मार्केट में जो आइसक्रीम मिलती है वो ऐसे ही फेंट कलर की van sorry butterscotch ice cream रहती है। तो फ्रेंड, हमारा आइसक्रीम बनकर बिल्कुल रेडी है। पहले Vanilla Base आपको बनाना है तो उसका रेसिपी हमारे चैनल पर अपलोडेड है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से एक्सेस कर सकते हैं उसकी लिंक। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ बटर स्कॉच नजेट्स। तो नजेट्स थोड़े से बड़े साइज़ के थे तो मैंने इसको हल्का सा क्रश कर लिया है, अब इसमें मिक्स कर दिया है। इसको मिला लेंगे और डाल देंगे एयर टाइट कंटेनर में। तो एयर टाइट कंटेनर में डालने के बाद इसको एक दो घंटे के लिए सेट होने दें। ये हल्का सा सेट हो गया, हल्की सी हल्की सी हमारी आइसक्रीम थिक हो गई। तो फिर से इसमें नजेट्स डालने हैं ताकि ये नीचे की साइड में जाकर ना बैठे, क्योंकि क्या होता है बैटर में हमने जो नजेट्स डाले हैं वो सिर्फ नीचे की साइड पर जाकर बैठते हैं, ऊपर की साइड में प्लेन ना हमारी आइसक्रीम दिखती है। तो ऐसा ना हो इसलिए हमें थोड़ा सेट होने के बाद भी थोड़ी नजेट्स डालनी है। अब इसको पैक करके रख देंगे सात से आठ घंटे के लिए डीप फ्रिज में। तो डीप फ्रिज होके हमारी आइसक्रीम रेडी है, सात से आठ घंटे हो चुके हैं, अच्छे से सेट हो गई है। अब मैं इसके वन बाय वन स्कूप निकालूंगी। तो आप देख सकते हैं ये कितनी हार्ड बनी है, लेकिन स्कूप निकालते समय ये आपको नज़र आएगा ये कितनी सॉफ्ट भी बनी है।
तो फ्रेंड देखिए, इसमें जो नजेट्स रहते हैं उसकी वजह से स्कूप करने में थोड़ी सी दिक्कत आती है, लेकिन कोई बात नहीं, ये नजेट्स खाने में बहुत ही ज़्यादा क्रंची लगते हैं और बहुत ही टेस्टी लगती है आइसक्रीम। ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा। अगर आप हमारे इस नेचुरल क्लास को ज्वाइन करना चाहते हैं तो तुरंत हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरी सारी वीडियो देखिएगा, क्योंकि सारे वीडियो में मैंने एक एक पॉइंट क्लियर किया हुआ है और आप देख सकते हैं बिल्कुल मार्केट स्टाइल हमारी Butterscotch Ice-Cream बनकर रेडी हो गई है। तो फ्रेंड्स, आपको हमारी ये बटर स्कॉच फ्लेवर की आइसक्रीम कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको हमारी क्लास के बारे में कुछ क्वेश्चन आंसर्स है तो मैं जल्दी ही लाइव आने वाली हूँ, तो मेरा लाइव सेशन ज़रूर अटेंड कीजिएगा, उसमें मैं सारे क्वेश्चंस के आंसर देने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स चलिए मिलेंगे नेक्स्ट आइसक्रीम रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।